गाइज वन्स अगेन वालकम ओन मैं चैनल मैं स्विध आरना क्लास नाइन चैप्टर वन का एक और टाइप का कुईशन आज मैं कराने वाली हूँ और मैंने बहुत मतलब काफी चैप्टर तो मैं कम्प्लीट करा ही चुकी हूँ तो आप मेरी प्रीवेस वीडियो उसको जरूर देखिएगा आपका जो यह चैप्टर है पॉफेक्ट जो है इसके आपको प्रिपैरेशन हो जाएगी तो आएए अपना क्वेशन करते हैं तो हम इसका सॉल्यूशन करते हैं देखो मेरे को दो नंबर दिये हूँ है A और B तो ह हम A और B को पहले सबसे पहला तरीका है तो हमें हमेशा नंबर जो है इस तरीके से दिया होगा देखो इसमें हम पहले A देखते हैं देखो It is we have, हमारे पास क्या है, A है, A कितना है, root 5 plus root 2 upon root 5 minus root 2, हम उपर नीचे क्या कर लेंगे से, rationalize, root 5 plus root 2, हमारा क्या आएगा, root 5 plus root 2, उपर तो whole square आएगा, नीचे आएगा आपका root 5 square minus root 2 square, A square plus B square plus 2 into A into B upon root 5, root 5, 5, root 2, root 2, 2, 5 plus 2 plus 2 root, root 5 की root 2 से करोगे, root 10, 5 में से 2 गया 3, 5 plus 2, 7, 7 plus 2 root 10 upon 3, यह मेरा rationalize करके आया, second जो B है, हम उसको बिल्कुल भी rationalize करके नहीं दिखाएंगे, हम लिखेंगे, similarly, B is equal to 7 minus 2 root 10 upon 3, ठीक है, A और B निकाल लिया, अब हमें क्या प्रूफ करना है, 3A square plus 4AB minus 3B square, अगर मैं इसको देखूँ, तो अगर मैं इन दोनों में से 3 common लेती हूँ, तो आपका एगा, A square minus B square plus का 4AB, ठीक है, A square minus B square के identity होती है, A minus B, A plus B plus का 4AB, it means मुझे A minus B निकालना पड़ेगा, A plus B निकालना पड़ेगा, और A भी निकालना पड़ेगा, फिर जब हम उनको ऐसे put करेंगे, तो मेरे यह वाली value आ जाएगी, तो पहले हम A minus B निकाल लेते हैं, A 7 plus 2 root 10 upon 3, B है, minus 7 minus 2 root 10 upon 3, 7 plus 2 root 10 minus 7 minus minus plus 2 root 10 upon 3, 7 से 7 cancel, 2 root 10, 2 root 10 कितना होता है, 4 root 10 by 3, A minus B आ गया, अब हम A plus B निकालते हैं, A plus B में 7 plus 2 root 10 upon 3, plus 7 minus 2 root 10 upon 3, LCM 3 आना है, 7 plus 2 root 10 plus 7 minus 2 root 10, 2 root 10 से 2 root 10 cancel, 7 plus 7, 14, 14 by 3, अब हम निकालेंगे A B, A B निकालेंगे, A है आपका, 7 plus 2 root 10 by 3 into, 7 minus 2 root 10 by 3, ठीक है, नीचे आएगा 9, उपपर आएगा A का स्क्वाइर, माइनस 2 root 10 का स्क्वाइर, अब देखो, 7 का स्क्वाइर होता है, 49, 2 root 10, 2 root 10 अगर आप मल्टिप्लाई करोगे, तो आएगा 2, 2 is the 4, root 10, root 10, 10, 4, 10 जा 40, यानि कि माइनस का 40 अपउन 3, 3 is the 9, यह आपका आया 9 by 9, इट मींस यह आपका आया 1, हम सारी वेल्यू निकाल चुके, LHS हम लेंगे, हमें LHS प्रूफ करनी है, देखो, 3A square, ठीक है, हमें प्रूफ करें 3A square plus 3A square plus 4AB minus 3B square, ठीक है, इसको हम लिख सकते हैं, 3A square minus B square plus 4AB, इसको हम लिख सकते हैं, 3A minus B, A plus B plus 4AB, अब हम value put कर देंगे A minus B की value थी आपकी 14 by 3 A plus B की value थी आपकी Sorry, A minus B की value थी आपकी 4 root 10 by 3 A minus B की value यह है A plus B की थी 14 by 3 Plus 4 into A, B की value थी आपकी 1 3 से 3 कटा 14, 4 जा 56 root 10 upon 3 B plus 4 यानि कि शायद हमें यही प्रूफ करना था हाँ, तो यह हमारी क्या हो गई RHS हम प्रूफ कर चुके होप आपको अच्छे से question समझ में आया हूँ ऐसे ही अच्छे question के लिए मेरे चनल को जरूर सब्सक्राइब कीजी